4 ऐसा केस होता है जिसके अंदर center कहा लाए करता है h, तो अगर आपको intermediate के अवाले से बात याद है कि जनाब हमें किस तरीखे से इसको solve करना है तो हम क्या करते थे हम completing square ग्राफेटर कम से कम 1 से जिएड़ पेज का सवाल है अगर आपको intermediate वेजा तो हमने क्या working की हमने ये कहा है जनाब के 2h बराबर होगा minus coefficient of x upon coefficient of x square जब मैं सवाल करा होगा आपको भी दो दिरिकले समझना है तो 2k किसके बराबर है minus coefficient of y upon coefficient of y square एक नमबर एक जुगाडी नमबर है जिसके कोई literal meaning नहीं है सिर्फ calculation में help कर रहा है ये नमबर किसे बराबर है h square into coefficient of x square plus k square into coefficient of y square minus constant ये जो भी नमबर आप आसिल करेंगे इसको divide करेंगे coefficient of x square से और coefficient of y square से 2 answer आएगे तो कि आपने 2 चीज़ों से divide किया एक answer बढ़ा आएगा और एक answer चोटा आएगा जो answer बढ़ा आएगा उसको आप a square मान लेंगे और जो answer चोटा आएगा उसको आप b square मान लेंगे जो आप इस पर लगा भी दिखा रहा है चोटी family के बडी family जब बडी family जब बडी family है तो इसका मतर सेंटर नहाँ पर है h2 h2 कितना होगा? minus coefficient of x upon coefficient of x kaya कितना होगा? minus coefficient of y upon coefficient of y ज pocz जब यहां से h कितना होगा? 16500, 16400 h कितना है? अभी k कितना आएका? thei this one minutes nine six k कितना हो, 3've न्बर चाईए आप नंबर कैसे आता है जनाब H square into coefficient of X square plus K square into coefficient of Y square minus constant जबाँ उसका हम solve करेंगे यह बन जाएगा 144 144 जो बना है यह नंबर इसको आप डिवाइड करेंगे coefficient of X square से और आप डिवाइड करेंगे coefficient of Y square से कितना है? 9 कितना आप यहां से answer मिलेगा आपको 9 और यहां से answer मिलेगा आपको 16 को बादे के मताबिक दू answer आ रहे हैं एक छोटा आ रहा है और एक बड़ा आ रहा है जो answer छोटा आ रहा है वो B square जो answer बड़ा आ रहा है वो A square तो जनाब सवाल यह खैदा होता है कि अधर X कैसे पता चलेगा जनाब जो छोटी सवाली चीज है वो X की मेज़ा से आ रही है जो बड़ी value है वो Y की वेजा से आ रही है तो जो बड़ी value आ रही है वो किसकी मेज़ा से आ रही है Y की वेजा से तो इसका मतलब इसका major x इस कौन सा है गया तो और हमें क्या चाहिए होता है c² चाहिए होता c² कैसे आता है a²-b² बिटिकना हो जाए है जाना तो जाए है a आगया plus minus 4 b आगया plus minus 3 और c आगया plus minus under root अब अगर मैं आपसे vertices मांगता हूं तो vertices क्या है जाना h, plus minus a plus t मैंने मांग लिए end points of minor axis क्या होंगे ये b plus minus plus h, k अब ये फोसाय मांग लिए h, plus minus c plus k मैंने आपसे directives मांग लिए क्या होगी जानाब y minus k is equal to plus minus a upon t eccentricity निकालनी है eccentricity क्या होगी जानाब c upon t जानाब ये सारी चीजें आप निकाल सकते हैं a, b, c, h, k की मदद से क्या हुआ क्यांक निकाल चुके ये लिए अब लुए